नमस्कार साथियों, आज हम ओपी शुक्ला बुक की पेज नंबर 8 प्रश्न पत्र S/1999 dictation number 7 की प्रैक्टिस करेंगे। इस dictation में कम से कम 300 से ज़्यादा वर्ड है, इसलिए ये 5 मिनट से ज़्यादा की dictation होगी। गति 40 शब्द प्रति मिनट की ही रहेगी। ठीक है, तो अब हम dictation स्टार्ट करेंगे।
1 2 3 स्टार्ट। इस समय बहुत से लोगों ने राष्ट्रपति का फल फूल तथा अन्य प्रकार की चीज़ों से स्वागत किया। इसका उत्तर देते हुए राष्ट्रपति महोदय ने कहा कि आजकल यह आवश्यक है कि प्रातःकाल होते ही हम देश विदेश के हालचाल पढ़े। ऐसी घटनाएं आए दिन होती है या होती ही रहती है और उनकी खबर भी हाथों हाथ आती ही रहती है। विशेष जांच पड़ताल करने पर पता लगता है कि संसार की सुख शांति उत्तरोत्तर नाश की ओर बढ़ती जाती है। ऐसी दशा में यह तो निश्चित ही है कि भावी वैदेशिक हलचल में भारतवर्ष बिल्कुल चुपचाप नहीं बैठ सकता।
बहुत से लोग राष्ट्रपति की हैसियत से भारत के बड़े बड़े शहरों से समय समय पर भ्रमण करते रहे हैं, परंतु पंडित जी ने ही सर्वप्रथम रातों रात और दिनों दिन गांवों में घूमकर सबसे बड़ा और सबसे अच्छा तूफानी दौरा किया। सर्वसाधारण जनता में पहले पहल कांग्रेस का बिगुल फूकने का श्रेय इन्हें दिया जाए तो अनुचित न होगा। गरीब किसानों ने पहले ही से सिर्फ जवाहरलाल जी का ही नाम सुना था, परंतु जब तक वे उनके बीच में नहीं आए थे तब तक वे बेचारे न उन्हें समझते थे और न कांग्रेस को। पंडित जी की बात बात में जादू का असर है, अतः इनकी बातें सुनकर पहले तो वे लोग एकाएक बहुत ज़्यादा अचंभे में पड़ गए थे। बाद में उन्हें पहले पहल मालूम हुआ कि अब तक हम अंधेरे में थे। सचमुच भारत हमारा और हम भारत के हैं। कम से कम वे समझने तो लगे कि स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है।
और इसके बगैर हम पशुओं से भी खराब है। टंडन जी ने भाषण में कहा कि जहाँ तहाँ से दिन ब दिन आने वाली खबरों से मालूम होता है कि आगामी युद्ध ज़्यादा से ज़्यादा 1-2 वर्ष दूर है, इसलिए भारत को सबसे पहले हिंदू मुसलमान यह जानते हुए भी अभी तक ज्यों का त्यों उसका नाता बनाए हैं। दूसरी बात है खादी और देसी माल का व्यवहार में लाने की, जिसके बगैर हमारे देसी धंधे नहीं पनप सकते, उसके बगैर हम आज़ादी भी नहीं हासिल कर सकते। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है तो इसे लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करिए। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।